एक बार की बात है, एक जंगल में काफ़ी सारे जानवर रहा करते थे और उनके प्रति आपस में काफ़ी अच्छा व्यवहार था और वो एक दूसरे का बहुत ही अच्छे से ध्यान रखते थे। लेकिन उनमें से एक बकरी जो कि बहुत ही शरारती थी, उस बकरी को अपने दोस्तों को तंग करने में बहुत ही मज़ा आता था। और उसी जंगल में थोड़ी सी दूर एक शेर रहा करता था, जो बहुत ही खूंखार था। और इसलिए वो सारे जानवर उस शेर के डर से एक ही जगह सारे एक ही साथ रहते थे। और तभी वो बकरी कुछ शरारत करने लगती है।
अरे बचाओ बचाओ, ये शेर मुझे खा जाएगा, कोई है बचाओ।
और तभी वो सारे जानवर उस बकरी की आवाज़ सुनकर कहते हैं, लगता है मुझे ये बकरी की आवाज़ लग रही है, चलो चलकर बचाते हैं, वो शेर कहीं बकरी को ना खा जाए, हम तुम सब चलते हैं, चलो। और फिर वो सारे जानवर बकरी की आवाज़ सुनकर उसके पास पहुंचते हैं तो बकरी हंस हंस कर नाचने लगती है और सारे जानवर देखकर हैरान हो जाते हैं।
बुरा मत मानना दोस्तों, मुझे तुम्हें परेशान करने में बहुत मजा आता है।
और फिर सारे जानवर वहां से चले जाते हैं। तो अगले दिन फिर बकरी ऐसा ही करती है।
अरे कोई है, बचाओ बचाओ, ये शेर मुझे खा जाएगा, जल्दी आओ बचाओ।
और तभी गेंडा बोलता है,
अरे ये तो बकरी की आवाज़ है, लगता है शेर सच में ही ना आ गया हो, चलो हमें उसे बचाना चाहिए।
और सारे जानवर बकरी की आवाज़ सुनकर फिर से वहां पहुंच जाते हैं और फिर से बकरी जोर जोर से हंसने लगती है और मजे ले रही होती है।
अरे बुरा मत मानना दोस्तों, मुझे ये सब करते हुए बड़ा मजा आता है, अब तो ये मेरी आदत बन चुकी है।
और बकरी की ये हरकतें देखकर जानवरों को बहुत बुरा लगता है। और एक दिन बकरी घास खा रही होती है तो पीछे से असली में ही शेर आ जाता है और बकरी शेर को देखकर डर के मारे कांपने लगती है।
बचाओ बचाओ, ये शेर मुझे खा जाएगा, कोई है बचाओ।
और तब बिल्ली बकरी की आवाज़ सुनकर कहती है,
हमारा रोज का नाटक यही नाटक, अरे हम क्या इसको बेवकूफ लगते हैं, बार बार बचाओ बचाओ।
और इस बार वो सारे जानवर बकरी की बात मजाक में समझकर उसे बचाने नहीं जाते और शेर बकरी को अपना शिकार बना लेता है और उसे मज़े से खाता है।
तो बच्चों, क्या शिक्षा मिली आपको इस कहानी से? यही कि हमें झूठ नहीं बोलना चाहिए, क्योंकि झूठ बोलने से हमारे ऊपर से विश्वास उठ जाता है। और ऐसे ही हमारे चैनल पर मज़ेदार वीडियो देखने को मिलती रहेंगी। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें।